नमस्कार, मैं भरत गोरणा। आज हम बात करेंगे सामान्य हिंदी व्याकरण के उन पहलुओं पर। हमने पिछले वीडियो में बात की थी वर्ण, शब्द और वाक्य। उसमें आंशिक त्रुटि रह गई थी थोड़ी सी, जो मेरे जितने भी शुभ चिंतक हैं उन्होंने मुझे ज्ञात करवाया कि भाई शुरुआत में थोड़ी त्रुटि रह गई, तो उसके ऊपर थोड़ा सा वापस से देख लेते हैं, है ना। वर्णों के समूह को शब्द कहा जाता है और शब्दों के सार्थक समूह को वाक्य कहा जाता है। ठीक है, मैंने वहां पे बोल दिया था वाक्यों के समूह को शब्द कहा जाता है, जो त्रुटि हुई थी और उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। देखो, वर्ण है, वर्ण से मिलकर के शब्द का निर्माण होता है और शब्दों से मिलकर के वाक्य का निर्माण होता है। हम बात कर रहे थे प्रयोग आधारित शब्द, किसके ऊपर? प्रयोग के आधार पर जो शब्दों के भेद हैं उनके अंतर्गत हम बात करेंगे। तो प्रयोग आधारित जो शब्दों के भेद हैं उसके दो प्रकार हैं। पहला है विकारी और दूसरा है अविकारी। ठीक है, यहां तक हम पहुंच गए थे। और फिर हमने बात की थी विकारी शब्दों के भेद। किसकी बात की थी? विकारी शब्दों के भेद। तो विकारी शब्दों के भेद हमने पूर्व से हम चार ही पढ़ते आ रहे हैं। पहला है वो है संज्ञा, और दूसरा है वो है सर्वनाम, और तीसरा है वो है क्रिया, या फिर इसकी जगह पे अपन विशेषण डाल देते हैं, और चौथी जगह चौथे नंबर पे आ जाएगा वो हो जाएगी क्रिया। ठीक है साहब, ये हो जाएगी क्रिया। ठीक है, उसी प्रकार से अगर हम अविकारी की बात करें तो अविकारी के भी चार भेद हो जाएंगे। पहला है समुच्चयबोधक, समुच्चयबोधक, दूसरा हो जाएगा संबंध बोधक, तीसरा हो जाएगा इसका हो जाएगा संबंध बोधक, तीसरा हो जाएगा विस्मयादि बोधक, विस्मय धन आदि, विस्मयादि बोधक, और चौथा हो जाएगा क्रिया विशेषण, बीच में योजक हो जाएगा क्रिया विशेषण। यहां तक हमने पूर्व के वीडियो में देख लिया था। ठीक है, मतलब ये चार्ट है, ये खाका है, ये स्ट्रक्चर है, अपने दिमाग में बिठा दीजिएगा, जो आपके काफी काम आएगा। अब हम आज बात करेंगे विकारी शब्दों के अंतर्गत से कि विकारी हमने बता दिया कि जिनके अंदर विकार पैदा हो जाता है, जिनके अंदर परिवर्तन आ जाता है, जिनमें बदलाव आ जाता है, उन शब्दों को हम विकारी शब्द कहते हैं। और जिनके अंतर्गत किसी तरह का कोई बदलाव नहीं आता उनको हम अविकारी कहते हैं। ठीक है, तो आज हम बात करेंगे सामान्य ऊपरी ऊपरी तौर पर संज्ञा प्रकरण के ऊपर। तो अब हम आगे चलते हैं, देखते हैं संज्ञा क्या है।
ठीक है, संज्ञा जिससे हमें समस्त जानकारी मिल जाए उनको हम संज्ञा कहते हैं। समधन ज्ञान है ना, सम्यक ज्ञान जिसको कह सकते हैं उसको हम संज्ञा कहेंगे। ठीक है, और आपने परिभाषा पढ़ी होगी, देखी होगी, सुनी होगी और समझी होगी। चारों तरीके से अगर हम देखें तो बचपन से ही, यानी कक्षा तीन से अगर हम देखते आ रहे हैं कि संज्ञा की परिभाषा क्या है, तो संज्ञा की परिभाषा अक्सर हमने यही सुना है कि किसी प्राणी, किसी व्यक्ति, किसी वस्तु, किसी स्थान, किसी जाति और धर्म और भाव को हम संज्ञा कहते हैं। क्या कहते हैं? संज्ञा। यानी इनके अंतर्गत जितने भी शामिल हैं उनको हम संज्ञा कहेंगे। या फिर अगर हम, मैं देशी रूप से अगर कहूं तो दुनिया में जितने भी नाम हैं वो सभी संज्ञा है। दुनिया के अंतर्गत जितने भी नाम आ रहे हैं, चाहे वो किसी वस्तु का हो, चाहे वो किसी स्थान का हो, चाहे वो किसी प्राणी का हो, चाहे वो किसी व्यक्ति का हो, किसी धर्म का हो, वो सभी के सभी, इनकी बात कर रहा हूं मैं, वो सभी के सभी संज्ञा है। ठीक है, और अगर कोई भाव है, जहन में आपके छिपा हुआ कोई भाव है, तो उसको भी मैं संज्ञा कह सकता हूं। ठीक है, पहले हम इनको देखते हैं और उससे पहले थोड़ा सा क्लियर कर लेते हैं कि सभी व्यक्ति तो प्राणी हैं, सभी व्यक्ति तो प्राणी हैं, पर सभी प्राणी व्यक्ति नहीं है, सभी प्राणी व्यक्ति नहीं है। सीधी सी बात है, क्योंकि प्राणी के अंतर्गत रामलाल नाम का लड़का है वो भी आ जाएगा और इसी प्राणी के अंतर्गत गधा भी आ जाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब गधा कोई व्यक्ति थोड़ी है, पर रामलाल तो व्यक्ति भी है, तो रामलाल को मैं प्राणी भी कह सकता हूं क्योंकि इसके अंतर्गत प्राण मौजूद हैं। तो दुनिया के जितने भी व्यक्ति हैं वो प्राणी जरूर है, पर दुनिया के जितने भी प्राणी हैं वो सभी के सभी व्यक्ति नहीं हैं। ठीक है, ये सामान्य एक औपचारिकता वाली बात थी जो हमने कर दी। अब हम बढ़ते हैं आगे की ओर। ठीक है, यानी इस सृष्टि के अंतर्गत, इस सृष्टि में जितने भी जो नाम वगैरह हैं उन सभी नामों को हम संज्ञा कह सकते हैं, चाहे वो कोई भी प्राणी हो। प्राणियों के जितने भी नाम हैं उन नामों को हम संज्ञा कहते हैं। क्या कहते हैं? संज्ञा। जैसे अजगर आ गया तो उस अजगर को संज्ञा कह सकते हैं। ठीक है, प्राणी में वानर आ गया, प्राणी में घोड़ा आ गया, ना, ये सभी के सभी संज्ञा है। सभी के सभी क्या है ये ना? संज्ञा है। व्यक्तियों के जितने भी नाम हैं वो सभी नाम संज्ञा है। व्यक्तियों के जितने भी नाम हैं, चाहे वो महेश हो, चाहे वो राजू हो, चाहे वो सपना हो, सपना किसी का नाम फिलहाल इसको छोड़ दो क्योंकि ये वापस कंट्रोवर्सी का हिस्सा बन जाएगा, ठीक है। चाहे किसी का नाम रमेश है, है ना, या फिर किसी का नाम दीपक है, एग्जाम्पल के रूप में बता रहे हैं। यानी दुनिया में जिस भी व्यक्ति का नाम है, जिसका भी जो भी नाम है, उस नाम को हम संज्ञा के अंतर्गत डालेंगे, क्योंकि उनके नाम है, है ना। किसी का नाम महेश है, किसी का दीपक, किसी का राजू, किसी का सुरेश, किसी का महेंद्र, है ना, किसी का भंवर, ये जितने भी जो दुनिया के नाम हैं, है ना, किसी का बड़े अलग-अलग आप, आ, प्रांतों में जाएंगे, अलग-अलग जनपदों में जाएंगे तो उनके नाम भी अलग-अलग हो जाएंगे, ठीक है। पर वो जितने भी नाम आते हैं उनको हम संज्ञा के दायरे के अंतर्गत बांध के रखेंगे, ठीक है। वस्तुओं के नाम, जैसे थाली आ गया, कटोरी आ गया, ठीक है, इनको भी हम क्या करेंगे, संज्ञा में लेंगे। जैसे ये बोर्ड आ गया, इस बोर्ड को भी अपन क्या करेंगे, संज्ञा में डालेंगे, ठीक है। पेन को भी हम किस में डालेंगे, जिसको बोलते हैं कलम वाली बाई, वो अलग है, पेन, पुस्तक, ठीक है, मार्कर। यानी आपके आसपास में आपकी नज़र जहाँ पे भी पड़ती है और जहाँ पे भी आप कुछ देखते हैं, जैसे दीवार है, हैं, ये लाइट है, ये बोर्ड है, ये अंगूठी है, ये कड़ा है, ये कपड़ा है, ये सब संज्ञाएं हैं, है ना। क्योंकि इसकी परिभाषा ही यही कहती है कि इनके नामों को हम संज्ञा के अंतर्गत डालते हैं। स्थानों के नाम, और स्थानों के नामों को भी हम क्या कहेंगे, संज्ञा कहेंगे। क्या कहेंगे साहब, संज्ञा कहेंगे। जैसे जयपुर आ गया, जैसे Jodhpur आ गया, जैसे भाई एक्स्ट्रा मार्क नहीं है यहाँ पे तो, जैसे दिल्ली आ गया, जैसे लंदन आ गया। ये सभी के सभी नाम क्या हैं, स्थानों के नाम हैं, और स्थानों के नामों को भी हम संज्ञा के अंतर्गत रखते हैं, ठीक है। इस बात को समझने की कोशिश कीजिएगा। जाति, वैसे जाति का मतलब समूह हुआ करता है, किसी एक नाम से उसे संपूर्ण समूह का बोध हो, उसे हम जाति के नाम से जानते हैं। पर यहां पे जैसे प्रजापत हो गया, ठीक है, मीणा हो गया, ठीक है, चौधरी है, ये जितने भी जातियां हैं इन सभी को हम किसके अंतर्गत रखेंगे? संज्ञा के अंतर्गत। धर्म, संसार के जितने भी धर्म हैं उन धर्मों को भी हम इसकी के अंतर्गत डालेंगे, ठीक है। जैसे हमने डाल दिया हिंदू, हमने डाल दिया इस्लाम, हमने डाल दिया पारसी, हमने डाल दिया जैन, इन नामों को भी हम संज्ञा के अंतर्गत रखेंगे, ठीक है। और भाव, भाव का अर्थ होता है फीलिंग्स, इस इसको इंग्लिश में आप क्या बोलते हैं? फीलिंग्स, ठीक है। भाव, तो भाव के बारे में सुनिए दोस्तों कि भाव जहन में उपजा करते हैं, ठीक है, और भावों को आप स्पर्श नहीं कर सकते, उनको टच नहीं कर सकते। जैसे क्रोध आ रहा है किसी व्यक्ति को, तो आप क्रोध को देख नहीं सकते कि ये देखो इधर से क्रोध आ गया और यहां तक आ गया, नहीं। या फिर एक किलो क्रोध, आप जाओ मार्केट में, अंकल वो एक किलो क्रोध दे दो ना, रात को दिया वो तो खराब हो गया, अब हमारे काम भी नहीं आया, नहीं। ये अपने जहन में आवेग या मंथरता के साथ पैदा होते हैं और धीरे-धीरे क्षणिक रूप से वो खत्म हो जाते हैं। तो भाव, भाव अदृश्य है और भावों को भी हम संज्ञा के अंतर्गत रखते हैं। किसके अंतर्गत रखते हैं? संज्ञा के अंतर्गत। जैसे प्रेम, जैसे क्या आ गया? प्रेम आ गया, प्रेम है, जैसे क्रोध है, जैसे दया है, करुणा है, बहुत सारे भाव हैं। ये सभी के सभी मनुष्य के जहन में पैदा होते हैं। और जैसे प्रेम को आप स्पर्श नहीं कर सकते या उसको देख नहीं सकते, जिस प्रकार से ये व्यक्ति है, महेश नाम का व्यक्ति, उसको आप देख सकते हैं, उसको आप टच कर सकते हैं, उनको हैंडशेक कर सकते हैं, गले मिल सकते हैं, परंतु आप प्रेम को ना तो हाथ मिला सकते हैं, ना प्रेम के आप गले लग सकते हैं, ना प्रेम को आप प्रेम से आप बातचीत कर सकते हैं। अदृश्य हैं वो, उनको सिर्फ महसूस किया जाता है, वो अस्पर्शीय है, ठीक है। परंतु जैसे कोई वस्तु है, थाली है, तो थाली को बिल्कुल आप हाथ में ले सकते हैं, उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो वस्तुओं के नाम ये दृश्य हैं, इनको आप देख सकते हैं, ये संज्ञा के अंतर्गत आएंगे। पर जो भावों के नाम हैं उनको आप देख नहीं सकते, परंतु भावों के नामों को भी हम संज्ञा के दायरे में रखते हैं, ठीक है। तो एक सामान्य सा परिचय था इनका कि भाई संज्ञा के अंतर्गत कौन-कौन शामिल हो जाते हैं। तो संज्ञा के अंतर्गत प्राणियों के जितने भी नाम हैं, विश्व के जितने भी प्राणी हैं, ठीक है, इस थल नभ जहां पर जितने भी जो प्राणी हैं उन सभी प्राणियों के नाम हम संज्ञा के दायरे में रखते हैं। जितने भी व्यक्तियों के नाम हैं उन व्यक्तियों के नामों को भी हम संज्ञा के दायरे में ही रखेंगे। और फिर आता है वस्तुओं के नाम। कोई भी वस्तु है आपके आसपास में, आप जहां पे भी नज़र उठाएंगे जरूर कोई ना कोई आपको दिखेगा, उसका कुछ न कुछ नाम जरूर होगा और उस हरेक के नाम को संज्ञा कहा जाता है। ठीक है, फिर आगे बात करते हैं स्थान की। जिस स्थान पर भी आप रह रहे हैं, कहीं पर भी हो, उस स्थान को हम संज्ञा कहेंगे। चाहे वो कोई गांव हो, चाहे वो कोई कस्बा हो, चाहे वो सुदूर प्रदेश की एक गली हो, चाहे वो विश्व मंडल का बहुत बड़ा ताकतवर राष्ट्र हो, जितने भी नाम हैं स्थानों के, उनको हम संज्ञा की इस मानकता के अंतर्गत सम्मिलित करते हैं। फिर जातियों के जितने भी नाम हैं, ठीक है, उनको भी हम, ये तो सामान्य रूप से एक बार मुझे, मैं भी और आपको भी समझने और समझाने के लिए इसको लिखा है प्रजापति मीणा चौधरी। बाकी जितनी भी जातियां हैं, ठीक है, उन सभी को हम संज्ञा के अंतर्गत रखेंगे। फिर बात आ जाएगी धर्म की। आ, समूचे राष्ट्र में, समूचे विश्व में जितने भी धर्म हैं उन सभी धर्मों को संज्ञा के अंतर्गत रखा जाता है। फिर बात आती है भाव की, जो अभी हमने बात की कि भाव हैं वो जहन में पैदा होते हैं, मन में पैदा होते हैं और भावों को हम संज्ञा के दायरे में रखते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं आगे की ओर, संज्ञा के प्रकार कितने हैं, संज्ञा के कुल प्रकार कितने। इस तरह से कुछ उल्टे सीधे आजकल ज्ञानी बहुत ज़्यादा हैं। ठीक है, हिंदी के ज्ञाता को व्याकरण कहा जाता है, ये प्रश्न आया हुआ है। ठीक है, जिसको व्याकरण का ज्ञान हो उस व्यक्ति को क्या कहा जाता है, उसको व्याकरण कहा जाता है। तो बहुत सारे ऐसे व्याकरण हुए जिन्होंने इस तरह की परिभाषाओं के ऊपर मनन चिंतन करके बहुत सारे प्रश्नों का निर्माण किया। तो सामा-, <coughs> सामान्य सा प्रश्न है कि संज्ञा के भेद कितने हैं, संज्ञा के भेद कितने हैं। तो संज्ञा के भेद हैं दोस्तों वो तीन हो जाएंगे। ठीक है, पहला हो जाएगा व्यक्तिवाचक, यानी व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरी हो जाएगी जातिवाचक संज्ञा और तीसरी हो जाएगी भाववाचक संज्ञा। वाचक का मतलब है बोध करवाने वाला, बतलाने वाला, उसके अर्थ को हमें समझाने वाला, ठीक है, जिसको हम पढ़ सकते हैं उसके नाम से भाववाचक। ठीक है दोस्तों, यानी संज्ञा के जो भेद हैं वो तीन हैं। पहला है व्यक्तिवाचक, दूसरा है जातिवाचक और तीसरा है वो है भाववाचक। ठीक है, पर हालांकि इस प्रकार का प्रश्न बन सकता है कि संज्ञा के कुल कितने भेद हैं, तो ठीक है, तो जातिवाचक को अब हम दो भागों में बांटते हैं। जातिवाचक को भी कितने भागों में बांटते हैं? दो। एक का नाम है द्रव्यवाचक और दूसरे का नाम हो जाएगा समूहवाचक। कौन सा हो जाएगा? समूहवाचक, जिसका, जिसको हम बाद में देखेंगे। पहले हम इनके ऊपर मूल रूप से इनके ऊपर बात करते हैं। ठीक है, तो संज्ञा के तीन भेद हैं। पहला है व्यक्तिवाचक, दूसरा है जातिवाचक और तीसरा है भाववाचक। अगर आप इसको अगर ढंग से देख लेते हैं तो मैं इतना तो आपको यकीन दिलाता हूं कि इन दोनों को आप आसानी से समझ पाएंगे कि ये क्या है। अगर आप केवल इसको भी समझ पाते हैं ढंग से तो भी मेरा दावा है कि इनको आप आसानी से अपने विवेक के आधार पर पता कर सकते हैं कि ये क्या है और ये क्या है। ठीक है, वापस आगे देखते हैं कि हमने देखा संज्ञा, संज्ञा के हमने भेद देखे। पहला है व्यक्तिवाचक, दूसरा है जातिवाचक और तीसरा है वो है भाववाचक। कौन सा है दोस्तों? भाववाचक। शायद आ ही जाएगा इतना तो रिकॉर्ड में, नहीं आया तो फिर थोड़ा बाद में लिख देंगे। ठीक है, पहला है व्यक्तिवाचक, दूसरा है जातिवाचक और तीसरा है भाववाचक। इस संज्ञा के प्रकार है। ठीक है, तो नाम से जाहिर हो रहा है जनाब कि व्यक्तिवाचक का मतलब ऐसा होगा कि जिस प्रकार से व्यक्ति होता है, ठीक है, उसके जैसा दूसरा नहीं होता। कैसे? जैसे मैं बात करता हूं रमेश नाम के लड़के की, ये रमेश हैं, ठीक है, इसके जैसे उसी गांव के, उसी शहर के, उसी नगर के भले दस रमेश आ जाएं, पर ये सभी के सभी रमेश अपने आप में एक विशिष्ट है। ये रमेश दूसरे के जैसे नहीं है। इसके व्यक्तित्व से पता चलता है कि जो विशेषताएं जैसे इस रमेश के अंतर्गत थी वो ही दूसरी रमेश में नहीं है, भले वो दोनों को साथ में खड़ा कर रखा हो। ठीक है, वो अपने आप में विशिष्ट हैं। उसकी भाषा, उसकी समृद्धि कह सकते हैं, उसके व्यक्तित्व से कह सकते हैं, उसके संपूर्ण व्यक्तित्व से कह दिया, जिसमें पहनावा वहनावा, बोली वगैरह, खान पान वगैरह सब शामिल हो गया। उनके हिसाब से ये अपने आप में एक विशिष्ट है, वो दूसरे का मुकाबला नहीं कर सकता। ठीक है, तो उसी प्रकार की संज्ञाएं जो अपने आप में विशिष्ट हैं, उसके जैसा इस संसार में न कोई था न कोई होगा, उनको हम व्यक्तिवाचक के दायरे में रखेंगे।
ठीक है, भूतो न भविष्यति, उसके समान न तो कोई हुआ है न ही कोई होगा, उन संज्ञाओं के नामों को हम व्यक्तिवाचक के दायरे में रखेंगे। ठीक है साहब, अब हम बात करते हैं जातिवाचक की। तो जातिवाचक वे संज्ञाएं जो है तो सही पर उसके जैसा कोई और भी मौजूद है, वो अपने आप में एक विशिष्ट नहीं है, उसके जैसा इस संसार में और मौजूद है, तो उसको हम जातिवाचक के अंतर्गत रखेंगे। जैसे इसमें मैंने रमेश की बात की और इसके अंतर्गत जैसे मैं बात करता हूं पेड़ की, ठीक है, जैसे मेरे गांव में पेड़ है, ठीक है, तो दुनिया में पेड़ केवल मेरे गांव में ही नहीं है, मेरे घर के अंदर ही नहीं है, समूचे विश्व के अंतर्गत पेड़ हैं, तरह-तरह की वनस्पति हैं। तो उस पेड़ के जैसा और भी पेड़ दूसरे गांव में होगा, दूसरी गली में होगा, दूसरे मोहल्ले में होगा, वो विशिष्ट नहीं है, वो अपने आप में अनोखा नहीं है। इसलिए इनके नामों को जैसे पेड़ हैं तो ऐसे नाम जातिवाचक के अंतर्गत रखे जाएंगे। जैसे बात करते हैं चेतक की, तो दोस्तों चेतक है और इधर हम बात करते हैं घोड़ा की। किसकी करते हैं? घोड़ा की। देखो दु-, दुनिया में बहुत सारे घोड़े हैं। मेरे एक, मेरे से वरिष्ठ मित्र हैं, मेरे साथी हैं विक्रम सिंह जी, वो ताइवान में है, वो उन, वो खुद जॉकी है घोड़े के, हॉर्स राइडिंग में है, ठीक है। उनके पास में अलग-अलग तरह के घोड़े, मैंने तो पहली बार देखे कि ऐसे भी घोड़े हुआ करते हैं, ठीक है। तो दुनिया में बहुत सारे घोड़े हैं और गधे भी हैं, ऐसी बात नहीं गधे नहीं है, ठीक है। दुनिया में बहुत सारे घोड़े हैं, पर जो विशेषता इस चेतक में थी वो इनमें नहीं है। ये अपने आप में, अब इसको ये लिखने की जरूरत नहीं कि महाराणा प्रताप के पास में चेतक नाम का घोड़ा था या चेतक घोड़ा था, ये लिखने की जरूरत नहीं, केवल नाम आ गया चेतक और आपके दिमाग में एक बिल्कुल छवि बन जाती है कि अच्छा ये तो महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम है। तो ये अपने आप में एक विशिष्टता लिए हुए हैं और इसी के कारण इसको हम क्या कह रहे हैं, चेतक कह रहे हैं। इसकी एक ये अलग ही कुनबे से था, ये अन्य से इतर था, ये दूसरों से पटु था और इसीलिए आज भी हम इसको जानते हैं। और घरे कतरी भाई अभी, ठीक है, कतरी गीन कतरी आई कोई ध्यान नहीं, ठीक है। आपके गांव में भी कितने जानवर हों, बोल थे वगैरह वगैरह, जैसे कुत्ते घोड़े वगैरह कुछ भी था, वो गए आए कोई पता नहीं, पर इसको आज भी याद किया जाता है। हल्दी घाटी तो कब की हुई, दादा परदादा पता नहीं कितने चले गए, पर इस घोड़े को याद किया जाता है क्योंकि इसकी विशिष्टता अलग है, अन्य से ही भिन्न था, ठीक है। तो इसको हम व्यक्तिवाचक के अंतर्गत रखेंगे, पर घोड़े हैं उनको हम जातिवाचक के अंतर्गत रखेंगे, ठीक है। और आगे आता है भाववाचक। दोस्तों इसको समझने की कोशिश करना वापस, जैसे समझने की कोशिश करना कि यह बहुवचन के अंतर्गत होता है। इसके जैसा और भी कोई न कोई इकाई होती है, वो मौजूद होती है, पर इसके समान कोई दूसरा नहीं होता, इसके समान कोई दूसरा नहीं होता, वो वैसा ही होता है, वो अलग ही होता है। जैसे हिंदी साहित्य के विराट पुरुष कहे जाएं तो जैसे नाम आता है मुंशी प्रेमचंद जी, ठीक है, जिनके विषय के अंतर्गत जिनका नाम लेने से पहले दोनों हाथों से कानों को, कानों से बोले माफी मांगी जाती है कि मैं आपका नाम ले रहा हूं। इतने विराट पुरुष, हिंदी साहित्य का प्रत्येक पाठक इनका ऋणी है। अगर इनको चाव और प्यार और लगन से पढ़ा जाए प्रेमचंद जी, तो ये अपने आप, प्रेमचंद ऐसा तो है नहीं कि प्रेमचंद उसके बाद में कोई हुए नहीं, बहुत सारे हुए। मेरे एक मित्र है, उनका नाम प्रेम है, ठीक है, पर इनके अंतर्गत और उनके अंतर्गत बहुत सारी भिन्नताएं हैं, वो उनसे अलग ही है, वो उनसे अलग ही है, ठीक है। अपनी अलग विशिष्टता के कारण आज भी उनको जाना जाता है, ठीक है। लहमी ग्राम के वह कुमार जो हिंदी साहित्य के अंतर्गत इस प्रकार की थाती सौंप के चला गया कि हिंदी का प्रत्येक पाठक उनको बड़े प्यार से, बड़े सम्मान की निगाह से देख करके उनके जो कर्म है, उनके किए गए कार्यों को, उनकी लेखनी के प्रत्येक अक्षर को बड़ा इज्जत के साथ और बोसा दे दे करके उनको पढ़ता है। परंतु अगर यहां पे बात की जाए लड़का, तो दुनिया में ऐसा नहीं है कि लड़का कोई हुआ ही नहीं, बहुत सारे लड़के हैं, है ना। आंगनबाड़ी में जाओ जाओ पसा पसा हो हो बेटा, है ना, दुनिया में लड़के बहुत सारे हैं, हर गांव में है। पर ये एक जाति का नाम हो गया क्योंकि लड़के लड़के बहुत सारे हैं, पर उसी के अंदर अंतर्गत एक स्पेशल निकल के आता है जिसके समान कोई दूसरा नहीं होता, उसको हम व्यक्तिवाचक के क्राइटेरिया के अंतर्गत रखते हैं। अब हम बात करते हैं भाववाचक की। भाववाचक का सामान्य परिचय देखेंगे तो भाववाचक का अर्थ होता है फीलिंग्स, इसको इंग्लिश में कहते हैं, जिनको आप स्पर्श नहीं कर सकते, जिनको आप टच नहीं कर सकते, जिनको आप देख नहीं सकते, जिनको केवल जिया जाता है, केवल महसूस किया जाता है, ठीक है, ऐसे बिंदुओं को भाववाचक के अंतर्गत रखते हैं, ठीक है। प्रेम, जब आप वापस से प्रेम आ जाए, कई सज्जन होंगे फिर बाद में पूछेंगे ये ऐसे कैसे, ठीक है, तो अपन को दूसरा ही नाम ले लेते हैं, जरूरी थोड़ी प्रेम को। जैसे क्रोध, क्रोध, जैसे दया, वो दया दरवाजा तोड़ और उसे दया आ गई तो वो अलग अलग है। करुणा, ठीक है। अब ये जो दया है दोस्तों, ये जो दया है या फिर ये क्रोध है, इस करुणा, ठीक है, रमेश को आप टच कर सकते हैं, रमेश अगर खड़ा है उसको आप देख सकते हैं, उससे आप हाथ मिला सकते हैं, उससे आप बात कर सकते हैं। पेड़ को आप बिल्कुल देख सकते हैं, ठीक है, उसको आप टच कर सकते हैं। पर एक बात सोचिए, क्या आप क्रोध को टच कर सकते हैं? नहीं कर सकते। क्रोध इनसे भिन्न है, क्रोध इनसे भिन्न है, ठीक है। ये दृश्य हैं, ये अदृश्य हैं, इनको केवल जिया जाता है, महसूस किया जाता है। तो जितने भी भाव संसार के अंतर्गत हैं, जो अपने मन में क्षणिक आवेग के साथ प्रकट होते हैं, हो सकता है वो स्थायी बने रहे, हो सकता है वो स्थायी न भी बने रहे, तो उनके भावों को हम भाववाचक के दायरे के अंतर्गत रखते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं आगे जातिवाचक के उपभेद। पहला जो नाम है वो द्रव्यवाचक का आता है और दूसरा जो नाम है समूहवाचक का आता है। मेरे छोटा सा ये प्रयास था कि अपन इसको सामान्य तौर पे देखें, समझने की कोशिश करूं, मैं भी इससे पढ़ूं, आप भी इसको देखें। और त्रुटि हो जाती है क्योंकि जिसको अपनी अज्ञानता का ज्ञान नहीं होता, इसका मतलब वो उसकी पटरी अभी गाड़ी से चूक गई है, हो सकता है त्रुटि हो जाए। और दूसरी बात है कि ये ऑफलाइन तो है नहीं कि हमें पता चला और वापस से बोल दिया अरे बच्चा सॉरी इसमें ऐसा होना चाहिए था, ये तो ऑनलाइन है, रिकॉर्ड हो गया, वो हो गया। तो प्रयास यही रहता है कि भाई अगले वाले वीडियो में या फिर आप वापस से या फिर उस वीडियो को डिलीट कर दें और दूसरे वाले वीडियो को वापस ढंग से करके भेजें। तो मेरी शुरुआती में त्रुटि रही थी वर्ण, शब्द और वाक्य के थोड़ी सी परिभाषाओं के बारे में, और उसको मैंने वापस से ठीक किया। और मेरे शुभ चिंतक, मेरे हितैषी, जिनसे मुझे एक ऊर्जा का प्रवाह मिलता है, जिनसे मुझे चेतना मिलती है, जिनसे मैं सीखता हूँ, ठीक है, मिले हुए तो काफ़ी काफ़ी अरसा हो गया उनसे, पर आदरणीय गुरु श्री संपत सिंह जी देवल, प्रवक्ता परिष्कार कोचिंग जयपुर और वागधारा ऐप जयपुर, उनसे मैं अक्सर सीखता रहता हूँ। और हिंदी के जितने भी मेरे से वरिष्ठ हैं उनको मैं देखता हूँ, और मेरे से जो कनिष्ठ हैं उनके भी वीडियो, उनके भी बातों को मैं मनन बड़े गौर से देखता हूँ, क्योंकि मुझे सीखना है, मुझे यहीं अभी तक नहीं ठहरना, मुझे आगे बढ़ना है। तो उन्होंने उन्होंने कहा था कि भाई भरत देखो त्रुटि हुई है, मैं कि बिल्कुल साहब हुई है, तो कि ध्यान रखना चाहिए, मैं कि बिल्कुल रखूँगा सर। तो उसी बात को मैंने आपके सामने रखा है और मैं तो उनका बिल्कुल ऋणी हूँ, मेरे परिवार का भी ऋणी हूँ, आप सभी दोस्तों का भी साथ हैं ताकि मैं समझता रहूँगा। और अगले वीडियो में हम बात करेंगे जातिवाचक के उपभेद, इनके उदाहरणों के साथ में, और हम बात करेंगे कि ऐसे कौन से शब्द हैं जो नित्य जातिवाचक ही रहते हैं, ठीक है, और कुछ ऐसे नियम कि कौन सा शब्द किसमें कौन से वचन में बदला जाए और कौन से नाम इधर उधर रखे जाएं तो व्यक्तिवाचक के जातिवाचक बन जाते हैं, जातिवाचक के व्यक्तिवाचक बन जाते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। फिलहाल के लिए कलम को यहीं पे थाम देते हैं और मैं भरत कोराना लेता हूँ आप सभी से विदा। और उससे पहले विश्व हिंदी दिवस की आपको अपने परिवार के साथ, अपने दोस्तों के साथ मंगल आशीष आकाश भरी आपको बधाई और मुझे दीजिए इजाज़त। शुक्रिया, शब्बा खैर।